गुड इवनिंग। तो यहाँ पर देखिए ये 65 कैप्सूल्स हैं related to third paper. Capsules means factual fact हैं। और देखिए यहाँ फर्स्ट पोएम है women to man. Women to man poem को a poem written by Judith Wright, एक ऐसी पोएम है जिसको जूडिथ राइट ने लिखा है। This poem begins with the descriptions of a child. ये पोएम एक बच्चे के डिस्क्रिप्शंस के साथ में शुरू होती है। इन द फॉर्म ऑफ फोएटेस, बच्चा जो कि फोएटस के फॉर्म में है। She concerned about the child, अब वो उस बच्चे को लेकर, पोएटेस यहाँ पर जूडिथ राइट उस बच्चे को लेकर बहुत ज़्यादा चिंतित हैं। Describes the child as an eyeless labourer, और उस चाइल्ड को एक आईलेस लेबरर के रूप में डिस्क्राइब करती हैं। That are growing inside in the darkness of her womb. ये आईलेस लेबरर चाइल्ड जो कि इनके वोम्ब में, ठीक, इनकी कोख में, डार्कनेस में ये ग्रो कर रहा है। Child is also hunter, child को एक हंटर भी इन्होंने बताया है, इसलिए बताया क्योंकि चाइल्ड जो कि वोम्ब में है वो जो है हाथ पैर जब हाथ पैर जब कोई चाइल्ड जब पेट में रहता है तब वो हाथ पैर चलाता है, ठीक, तो एक तरह से हंटर भी है। चाइल्ड इज आल्सो मेकर, ये एक मेकर भी है क्योंकि ये चाइल्ड आगे चलकर इसकी, इसका भी शादी ब्याह होगा और ये भी बेबी बॉर्न करेगा, तो ये चाइल्ड को एक मेकर के रूप में बताया है। And child is a is also a question, और चाइल्ड एक क्वेश्चन है, अपने आप में एक क्वेश्चन है क्योंकि अभी कुछ पता नहीं है कि मेल होगा या फीमेल होगा, इसका शेप कैसा होगा, बिल्कुल ये शेपलेस है। और it is also an answer, और ये जो है आंसर भी है, मतलब जब ये पैदा होगा तो वहाँ से सारे क्वेश्चंस, अ, इस तरीके के कि ये मेल है कि फीमेल है, इसका कलर कैसा होगा, शेप कैसे होगा, सारा चीज आंसर ये अपने आप में दे देगा, खुद दे देगा। ठीक, पोएम में चार स्टेंजा हैं। Women to Man poem में कितने स्टेंजा हैं? फोर स्टेंजा हैं। Poem has more than one extended audience, poem में एक से अधिक ऑडियंस हैं। एक से अधिक ऑडियंस का मतलब एक तो है हस्बैंड ऑफ पोएटेस, एक तो पोएटेस के हस्बैंड है, ठीक, और दूसरा every women, every women and man, हर औरत या हर जो है मनुष्य हैं, ठीक, और तीसरा ऑडियंस है a group of learned person for text, और तीसरा ऑडियंस वो है जो कि इस टेक्स्ट को पढ़ते हैं, ठीक। तो इस पोएम में थ्री ऑडियंस हैं, एक तो हस्बैंड हो गए, हस्बैंड ऑफ पोएटेस, दूसरा एवरी मैन एंड वुमेन, ठीक, और तीसरा a group of learned, a group of learned person for text, text को पढ़ने वाले जो हैं, जो विद्वान लोग हैं वो हैं तीसरा। अच्छा, नेक्स्ट है देखिए पर्पज ऑफ द Purpose of poetess in this poem, इस पोएम में, किस, कौन सी पोएम में, Woman to Man, इस पोएम में जो पोएट का पर्पज है, जो पोएटेस का पर्पज है वो ये है, not only not only to reveals her emotions to her husband, अपने इमोशंस को अपने हस्बैंड के ही सामने रिवील नहीं करना, but also to the world, बल, बल्कि उसको वर्ल्ड के भी, वर्ल्ड के भी सामने रिवील करना है। क्लियर है? तो 11 कैप्सूल्स हैं, इसको रिवाइज करिए एक बार। देखिए यहाँ पर Woman to Man, इस, ये एक पोयम है, इसको लिखा है जूडिथ राइट ने, और इस पोयम की शुरुआती, शुरुआत जो स्टार्टिंग होता है वो डिस्क्रिप्शंस ऑफ द चाइल्ड से होता है। चाइल्ड जो कि पोएटेस के फॉर्म में है, और यहाँ पर पोएटेस जूडिथ राइट जो है बच्चे को लेकर बहुत चिंतित हैं, और ये बच्चे को एक आईलेस लेबरर के रूप में डिस्क्राइब करती हैं, और ये जो है इनकी कोख में ये बच्चा ग्रो कर रहा है, कोख में अंधेरे में जो है अंदर में ग्रो कर रहा है, ठीक है। और चाइल्ड को एक हंटर के रूप में बताया गया है, चाइल्ड को एक मेकर के रूप में बताया गया है, चाइल्ड को एक क्वेश्चन के रूप में और एक चाइल्ड को एक आंसर के भी रूप में कंसीडर किया गया है। इस पोएम में 4 स्टेंजा हैं और इसमें एक से अधिक जो हैं, अ, इंटेंडेड, इंटेंडेड आइडियंस हैं। एक तो हस्बैंड ऑफ पोएटेस हैं, दूसरा एवरी मैन एंड वुमेन है, और तीसरा a group of learned person for text. इसके बाद में देखिए यहाँ पर जो पोएटेस का इस पोएम में पर्पज है वो ये है कि अपने इमोशंस को, अपने फीलिंग्स को, बच्चे के प्रति अपने इमोशंस या फीलिंग्स को जो है केवल अपने पति के, अपने पति से ही रिवील नहीं करना, बल्कि पूरे वर्ल्ड से, वर्ल्ड के लोगों के सामने रिवील करना। एक तरह से यहाँ पर ये एक वुमेन की सिचुएशन को बताती हैं ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी। ओके।